अभी तक मैं काफी सैड था कि वीडियो हट चुकी है और मेरा दिमाग भी खराब हो रहा था कि आखिर हटी तो हटी क्यूं हाला कि मुझे अभी तक पता नहीं चला है कि क्या रीजन या किस डायलोग या एक्जैक्ट किस डायलोग की वज़े से ये वीडियो टेक डाउन हुई है बट अब मैं देख रहा हूँ कि लोग मेरे डायलोग का खुझ से ही एक मतलम निकाल रहे हैं मैंने आर्टिकल्स भी देखे हैं वीडियो भी देखी हैं जहां पर मेरे एक-एक एक एक वर्ड को आउट आफ कॉंटेक्स शो करके कलत रिप्रेजेंट किया जा रहा है देखो गाइस जब भी हम कुछ कोई वीडियो देखते हैं या फिर कुछ सुनते हैं तो उसे हमें पूरे कॉंटेक्स्ट के साथ समझना चाहिए देखो ये तो एक फैक्ट है कि अगर तुम कोई सेंटेंस स्टेटमेंट या डायलोग को आधा पढ़ोगे या फिर उसका सिरफ एक सिंगल वर्ड पढ़ोगे तो उसके तो सौ मतलब निकल सकते हैं मेरे बहुत सारे स्लैंग्स को आउट ओफ कॉंटेक्स ले जाया गया है मैं उनमें से तुम्हें एक एक एक्जाम्पल देता हूँ कि जब वीडियो में आमिर सिद्दे की ब्रैंड वाला पॉइंट कहता है कि TikTok influencers के पास YouTubers से ज़ादा ब्रैंड होते हैं तो मैंने उसके reaction में कहा था कि जब इनकी brand deals होती है तो एक individual creator के साथ ना होकर बहुत सारे creators को लेकर होती है तो उनकी एक इंडिविज्वल क्रेटर की इतनी ब्रैंड वैल्यू नहीं होती और उसी ब्रैंड वैल्यू के कंटेक्स्ट में मैंने एक डायलोग बोला था कि मिठाई की दुकान पे लेके जाऊंगा दोसों में बिख जाएगा इस डायलोग का मतलब सिर्फ और सिर्फ ब्रैंड वैल्यू से था जो मैंने दोसो रुपे से रिप्रेजेंट की थी अब मैं मैंने ये भी देखा है कि कुछ लोग मेरे स्लैंग्स को हिंदी टू इंग्लिश ट्रांसलेट करके घलत रिप्रेजेंट कर रहे हैं देखो गाइज अगर तुम हिंदी में लिखे यूमर को इंग्लिश में ट्रांसलेट करोगे तो मतलब चेंज हो जाएगा बिलकुली अगर मैं हिंदी टू इंग्लिश करता हूँ तो उसका एक अलग ही मतलब है और वो उस केस में भी है जब तुम इंग्लिश टू हिंदी कर रहे हो वो दोनों केसेज में है तो गाइज प्लीज प्लीज अपनी अजम्शन्स को फैक्ट्स की तरह रिप्रेजेंट मत करो और अभी तो मुझे खुद नहीं पता है कि ओफिशली किस डायलोग की वज़े से वीडियो टेक डान हुआ है तो अपनी तरफ से अजम्शन्स मत लगाओ और प्लीज पूरा कॉंटेक्स समझो प्लीज